ये है मेरे CFR के notes for CMA final, वहीं ये हैं SFM के नोट्स। ये दोनों सब्जेक्ट में ना मैंने जम के मेहनत की थी। नोट्स ही देख सकते हो यार, पांच पांच कॉपियां नोट्स भर भर के बनाई है मैंने, तो मतलब अच्छी खासी मेहनत तो की थी। But at the end result was CFR में I got 43 marks out of 100, वहीं SFM में I got 57 marks. जब दोनों में मेहनत की थी तो डिफरेंस क्यों आया ये? The reason was this, इनकी वजह से मैं SFM को वन डे बिफोर एग्जाम पूरा रिवाइज कर पाई थी। मैं एग्जाम के दिन बहुत ही ज़्यादा काम और कॉन्फिडेंट थी, पेपर भी बढ़िया गया था और रिजल्ट भी आप देख सकते हैं। ये है क्या? ये है summary notes. तो मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि मैं कैसे summary notes बनाया करती थी। तो चलो शुरुआत करते हैं। summary notes बनाते कैसे हैं वो समझने से पहले हम ये समझते हैं कि भाई हमारे summary notes का एम क्या है। हम ये summary notes बना रहे हैं ताकि हम one day before exam complete revision कर पाए, है ना। तो भाई वन डे बिफोर एग्जाम हमारे पास होते हैं मुश्किल से पाँच छः घंटे। ये पाँच छः घंटे में मैं ये पांच कॉपियाँ तो रिवाइज नहीं कर सकती, है ना। तो मुझे क्या करना है, मुझे बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट और क्रिस्प में अपने summary notes बनाने हैं। जैसे अगर मैं आपको SFM का ये नोट दिखाऊं तो ये फिफ्टी टू सिक्सटी पेजेस होगा अराउंड। हम क्या कोशिश करेंगे ना, मैक्सिमम हंड्रेड पेजेस पर सब्जेक्ट के अंदर हम हमारा समरी नोट बनाएंगे। और इसके साथ आप इसको चैप्टर वाइज भी डिवाइड कर सकते हो। इंस्टीट्यूट का अगर स्टडी मैट देखो तो उसके स्टार्टिंग में ही आपको वेटेज दिया हुआ है चैप्टर वाइज, है ना। तो उस वेटेज के अकॉर्डिंग हम, हम उनको पेजेस अलॉट करेंगे। Let's say अगर किसी चैप्टर का वेटेज है पाँच परसेंट तो उसको आप सिर्फ पाँच पेजेस अलॉट करोगे और कोशिश करोगे कि पाँच पेजेस में उसका समरी नोट खत्म हो जाए, ठीक है। इसके साथ साथ हमको हमारे समरी नोट इस तरीके से बनाने हैं कि उसके अलावा मुझे कुछ और रेफर करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये ब्रह्मास्त्र है, इनको रेफर कर लिया तो मतलब सब कुछ हो गया, ठीक है। चलो अब देखते हैं कि summary notes बनेंगे कैसे। सबसे पहला स्टेप, स्टेप नंबर वन आपका होगा अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग। चाहे आप थ्योरी के लिए समरी नोट बना रहे हो या फिर प्रैक्टिकल के लिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप चीज़ों को अच्छे से समझो। समझोगे तभी तो अपनी भाषा में उसको लिख पाओगे और समराइज कर पाओगे ना। इसीलिए हम चीज़ों को पहले समझेंगे बहुत अच्छे से। फिर उसके बाद अगर मैं थ्योरी की बात करूं तो आपका स्टेप नंबर टू होगा क्वेश्चंस फॉर्म करना। आपने जो भी टॉपिक को पढ़ा उसके लिए अपने हिसाब से उसके क्वेश्चंस फॉर्म कर लो। क्वेश्चंस कैसे फॉर्म होंगे वो मैं आगे एग्जाम्पल में आपको अच्छे से बताऊंगी। अगर किसी टॉपिक में लग रहा है कि यार इसमें क्या क्वेश्चन बनाऊं, इसमें तो बन ही नहीं रहा है, इन that case अपनी भाषा में उसको बहुत शॉर्ट में लिख लो, ठीक है। शॉर्ट में कैसे लिखना है वो भी हम आगे एग्जाम्पल में देखेंगे।
फिर आएगा आपका step number three, questions form करने के बाद हम उसके आंसर्स लिखेंगे बहुत ही ज़्यादा समराइज्ड मैनर में, ठीक है। क्वेश्चंस फॉर्म कैसे होंगे, कैसे उनको समराइज किया जाएगा, वो चीज़ें हम यहाँ पे देख रहे हैं अब, ठीक है। चलो, तो सबसे पहला मैं एग्जांपल ले रही हूँ ऑपरेशंस मैनेजमेंट का। ऑपरेशन मैनेजमेंट का अगर आप चैप्टर नंबर वन देखें तो वहाँ पे आपको डेफिनेशन दी हुई है ऑपरेशन मैनेजमेंट की और साथ साथ में उसके ऑब्जेक्टिव्स दिए हुए हैं। तो मैंने भाई एक क्वेश्चन बना लिया कि what is operation management and what are its objective. इसके बाद उसकी डेफिनेशन को बहुत अच्छे से ड्रॉ करके अपने आप को समझा दिया और साथ साथ में ऑब्जेक्टिव्स को बहुत ही सिंपल और शॉर्ट वे में यहाँ पे समराइज कर दिया। इसके साथ साथ इन ऑब्जेक्टिव्स को याद रखने के लिए मैंने एक निमोनिक भी बना लिया कि भाई सी यू और आर ई, इससे मैं ये ऑब्जेक्टिव याद रख सकती हूँ क्योर करके, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है देखो, पहली बात तो इतना अच्छा ड्रॉ किया हुआ है तो सबसे पहली बात तो मेरे को बहुत पढ़ने का मन कर रहा है, भाई लिखा गया है ऐसा इतना सुंदर, है ना। तो आपको कोशिश करना है कि चीज़ें ड्रॉ करें, पूरे सेंटेंसेस जो इंस्टीट्यूट ने लिखे हैं वो हमको कॉपी नहीं करना है। साथ साथ में इंस्टीट्यूट कुछ कीवर्ड्स इस्तेमाल करती है, जैसे यहाँ पे देखो आप कस्टमर सर्विस के अंदर बोला गया था कस्टमर सेटिस्फैक्शन के बारे में, right thing right time right price के बारे में। तो ये मेन चीज़ें जो इंस्टीट्यूट के कीवर्ड्स थे उसको मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर लिया है। तो आपको भी यही कोशिश करनी है कि जो भी कीवर्ड्स हो उसको आप अपने नोट्स में ज़रूर इस्तेमाल करो, है ना। नेक्स्ट, इसके बाद अगर मैं आपको बताऊं तो ये देखो, ये है कॉस्ट अकाउंटिंग का टॉपिक। मटेरियल के कई सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं और ये ना इंस्टीट्यूट के बुक में पांच पेजेस के अंदर दिया हुआ था। मैंने एक स्टोरी फॉर्म की और स्टोरी के अंदर सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स को समझा दिया। इससे ये हुआ कि मेरे को अब वो पांच पेजेस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मैं ये स्टोरी पढ़ूंगी और मेरी चीज़ें मेरे दिमाग में बहुत अच्छे से छप जाएंगी। तो आप जब स्टोरीज फॉर्म करते हो तो बहुत ज़्यादा चीज़ें शॉर्ट हो जाती हैं, प्लस आपको ज़्यादा टाइम तक याद रहती हैं। तो आप स्टोरीज भी फॉर्म कर सकते हो चीज़ें याद रखने के लिए। साथ साथ ज़रूरी नहीं है कि एकदम सिंपल क्वेश्चन बनाना है, जैसे हमने यहाँ पे बनाया कि what is operation management and its characteristics. आप ना थोड़े से अलग अलग क्वेश्चंस भी बना सकते हो, कई सारे टॉपिक को एक जगह इंक्लूड भी कर सकते हो। जैसे आ, मेरे को ना कॉस्ट ऑब्जेक्ट और कॉस्ट सेंटर, ये दो टॉपिक है कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर, ये दोनों टॉपिक ना मुझे सिमिलर ही लगते थे। तो मैंने क्या किया, इसका क्वेश्चन बनाया कि भाई what is cost object and cost centre और इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। मैंने एक एग्जाम्पल लिया, उसके थ्रू इसके डिफरेंस को समझा दिया और दोनों की डेफिनेशन जैसी इंस्टीट्यूट की बुक में लिखी थी वैसा लिख लिया। तो मेरे पास इंस्टीट्यूट के वर्ड्स भी यहाँ पे हैं और इसको बहुत अच्छे से समझने के लिए एक एग्जाम्पल भी है। तो इससे क्या होगा, मेरे लिए चीज़ें अब आसान हो गई, मैं ज़्यादा देर तक रिटेन कर पाऊंगी और मैंने दो अलग अलग चीज़ों को कंपेयर करके ले देख लिया तो वो ज़्यादा ईजिली मैंने उसके कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझ लिया, ठीक है। तो हमने ना तीन अलग अलग टाइप की चीज़ें यहाँ पे सीखी। पहला, आप ड्रॉ कर सकते हो, निमोनिक्स बना सकते हो, चीज़ों को छोटा रख सकते हो, स्टोरीज फॉर्म कर सकते हो, दो अलग अलग टॉपिक्स को या उससे ज़्यादा अलग अलग टॉपिक्स को एक साथ कवर कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप क्वेश्चंस बनाओगे तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। क्वेश्चंस हम इसलिए बना रहे हैं ताकि अगर मैं आगे जाके नोट्स को देखूं तो मैं खुद से रिकॉल करने की कोशिश करूं। अगर हम लाइन बाय लाइन सिर्फ लिखते जाते हैं ना तो हम रीड ही करेंगे बाद में, हम याद करने की कोशिश नहीं करेंगे। लेकिन अगर मैंने क्वेश्चंस बनाए होंगे तो मैं उनको बाद में जाके याद करने की कोशिश करूंगी। नेक्स्ट हमारे पास आता है प्रैक्टिकल पार्ट। प्रैक्टिकल पार्ट में स्टेप नंबर वन है चीज़ों को बहुत अच्छे से समझना। सबसे पहला काम है आपके जो भी कंसेप्ट, जो भी फॉर्मूलाज दिए हुए हैं उनको आप बहुत अच्छे से समझ लो। फिर उसके बाद इंस्टीट्यूट के बुक में जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं उस पर्टिकुलर टॉपिक या चैप्टर से रिलेटेड, उसको हम सारे के सारे क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। वाइल सॉल्विंग आपको दो चीज़ें फॉलो करनी है। पहला, अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको तकलीफ आई, सॉल्व करने में टाइम लग रहा है, उन क्वेश्चंस को स्टार मार्क कर लो और साथ साथ में एक नोट लिख लो उसके नीचे। जो भी क्वेश्चन डिफिकल्ट लगे उनके नीचे नोट लिख लो कि क्या डिफिकल्टी आई थी और उसको आपने कैसे सॉल्व किया। नोट लिखने से ये होगा कि बाद में जब आप क्वेश्चन को देखोगे तो आपको पता होगा कि इस क्वेश्चन में क्या प्रॉब्लम थी और कैसे डील किया। अगर हम ये नहीं लिखते हैं ना तो फिर हमको समझ ही नहीं आता कि भाई ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे हुआ। तो बेटर है कि हम एक नोट डाल दें नीचे, ठीक है। साथ में स्टार मार्क करने से ये होगा कि बाद में अगर मैं कभी भी revision कर रही हूँ तो मैं सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस को देखूंगी जिसमें मेरे को डिफिकल्टी आई थी, ठीक है। चलो फिर इसके बाद हमारे पास आता है स्टेप नंबर थ्री, जहाँ पे हम हमारे लिए summary notes बनाएंगे। समरी नोट में सबसे पहली चीज़ आपको कवर करनी है अपने कंसेप्ट्स और फॉर्मूला। जो कंसेप्ट्स हमने पहले समझे थे उनको अब हम अच्छे से लिख लेंगे कि let's say अगर मैं प्रोसेस कॉस्टिंग पढ़ रही थी तो उसके अंदर प्रोसेस अकाउंट कैसे बनता है, क्या क्या फॉर्मेट्स होते हैं वो बना लूंगी। कॉस्ट शीट के अंदर कॉस्ट स्टेटमेंट कैसे बनता है, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग के अंदर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट कैसे बनता है, वो सारी चीज़ें कवर कर लूंगी। साथ में जैसे स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के अंदर आप फॉर्मूला इस्तेमाल करते हो तो वो सारे फॉर्मूला आप यहाँ पे लिख लोगे, ठीक है। इसके बाद कई सारे टॉपिक्स ना ऐसे होते हैं जो कितना भी समझने की कोशिश कर लिया भाई समझ ही नहीं आ रहा है। इन दैट केस आप अगर उसके अच्छे खासे क्वेश्चन कर लोगे ना तो आपको एक चीज़ समझ आ जाती है कि भाई ठीक है कुछ तो स्टेप फॉलो हो रहा है, भले मेरे को समझ नहीं आ रहा टॉपिक, लेकिन हाँ मैं हर बार क्वेश्चन सॉल्व करने के टाइम पे कुछ तो स्टेप फॉलो कर रही हूँ। आप वो स्टेप लिख सकते हो। जैसे मुझे ना एस एफ एम में प्रॉब्लम होती थी तो मैंने यहाँ पे उसके लिए एक पुट ऑप्शन का एक टॉपिक था जिसके लिए मैंने चार स्टेप प्रोसेस बना ली और फिर भाई कोई भी क्वेश्चन आ जाओ मैं ये चार स्टेप ही फॉलो करने वाली हूँ, मेरा क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। तो ये तरीका आप भी अपना सकते हो। साथ में अपने summary notes में हर एक टॉपिक से रिलेटेड एक डिटेल्ड क्वेश्चन रख लो जिसमें आपका टफ इजी जो भी पार्ट है वो सारा एक ही क्वेश्चन में पूरा का पूरा टॉपिक कवर हो जाए। जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं तो एस एफ एम के अंदर एक इंटरेस्ट रेट स्वैप वाला क्वेश्चन टॉपिक था, उसको मैंने सिर्फ एक क्वेश्चन के अंदर पूरा का पूरा टॉपिक कवर कर लिया। अब मेरे को अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, अगर मेरे को ये टॉपिक वापस समझना है तो मेरे को सिर्फ ये क्वेश्चन देखना पड़ेगा और चीज़ें मेरे लिए क्लियर हो जाएंगी।
अब ऐसा हो सकता है कि कई सारे टॉपिक ऐसे हैं कि भाई एक क्वेश्चन में सब कुछ नहीं आ रहा, हमारे पास वो क्वेश्चन भी अवेलेबल नहीं है। इन दैट केस आप उस टॉप उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए एक दो क्वेश्चन इंक्लूड कर लो, ठीक है। लेकिन कोशिश हमको ये रखनी है कि एक ही क्वेश्चन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर कर लें, क्योंकि हमको हमारे नोट्स को बहुत ज़्यादा शॉर्ट और क्रिस्प रखना है, ठीक है। तो ये है हमारे तीन स्टेप प्रोसेस जो हम प्रैक्टिकल के लिए फॉलो करेंगे, understanding everything, solving each and every question and summarising, ठीक है। सो आई होप आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हुई हों। ये प्रैक्टिकल के स्टेप्स हैं, आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और साथ साथ ये थ्योरी के स्टेप्स हैं। बहुत ही सिंपल और ईजी स्टेप्स हैं। इन स्टेप्स को फॉलो करो और अपने लिए एक अच्छा सा समरी नोट बनाओ। I know अभी फील हो रहा होगा यार कि अब पढ़ना भी है और साथ में उसको समराइज भी करना है, बट एट द एंड जब आप एग्जाम देने जाओगे ना तो अपने आप को शाबाशी दोगे कि क्या ही ज़बरदस्त काम किया है तूने। मेरे cma final में आठ में से सिर्फ दो सब्जेक्ट्स के summary notes बनाए थे, वो भी अनअवेयर होके, सिर्फ अपने आप को समझाने के लिए, क्योंकि उन सब्जेक्ट्स में मेरे को प्रॉब्लम हो रही थी। लेकिन जब एग्ज़ाम देने गई तो वही दो सब्जेक्ट्स थे जिसमें सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रही थी, और बाकी सब्जेक्ट्स के लिए रिग्रेट कर रही थी यार कि क्यों summary notes नहीं बनाया मैंने। सो आई डोंट वांट कि आपके साथ ऐसी सिचुएशन अराइज हो, तो ज़रूर summary notes को ट्राई करना। एट द एंड बहुत ज़्यादा थैंकफुल हो गया आप अपने लिए कि यार बहुत अच्छा काम किया, summary notes बना लिए, क्योंकि आपके लिए revision करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। एक और चीज़ जो आपको ध्यान रखना है, ये जो summary notes आप बना रहे हो ना, भले हम वन डे बिफोर एग्जाम के लिए बना रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ आखिरी दिन ही देखेंगे, आपको उसको बार बार देखते रहना है ताकि जब आखिरी दिन देखो तो आपको चीज़ें समझ आए। सिर्फ बना के उसको अलग से रख दिया, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। उसको बार बार देख के रिवाइज करना है उसी की मदद से। All the very best and happy learning.